राश्ट्रिये शेक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत की केंद्रिये शेक्षिक प्राध्योगी की संस्थान द्वारा प्रस्तु थे नन्ने मुन्नों के लिए ध्वनी कारिक्रमों की शंखला शिशु जगत शिशु जगत में आज सुनते हैं कारिक्रम दुनिया की च्छत किसी भी लोक कथा को समझने के लिए उस इलाखे की जलवाईयों, रहन सहन, खान पान और संस्कृती को समझना उप्योगी होता है जिस इलाखे में वो लोक कथा सुनाई जाती है तिब्बत जिसे दुनिया की च्छत कहा जाता है क्योंकि ये बहुत उंचे पठार पर स्थित है पठार जमीन के ऐसे भाग को कहते हैं, जो मैदान से उंचा और पहार से नीचा होता है तिब्बत के पठार पर खड़े हैं उंचे उंचे पहार जो हिमालाय का हिस्सा है इन पहारों की एक खासियत ये है कि ये कई रंग के हैं भूरे, लाल, पीले, बैंगनी, गुलाबी, गेरुआ और हरे ठीक वैसे ही जैसे छोटे बच्चे अपने चित्रों में मन चाहे रंग भर देते हैं इन पत्रीले पहाडों में तरह तरह की मिट्टी और खनिच पदार्थ है सूरज की बढ़ती और घट्टी किरनों के पढ़ने से वे पहाड अनोखे रंगों में चमक उठते हैं तिबबत की हवा में नमी बहुत कम है इस वजह से यहां बरसात और बर्फबारी कम होती है खुश्क मासम में पेड़ पौधे बहुत नहीं होते हैं तिबबत का पूर्वी भाग ही ऐसा है जहां घने जंगल पाए जाते हैं उन जंगलों में पीर पौधों पशु पक्षियों की दुरलव किसमें मिलती हैं तिबबत की मिठी कहीं रेतीली है कहीं लाल पीली तो कहीं काली तिबबत में लगभग पंद्रहसो जीले हैं ये जीले बनती हैं पहाडों की बर्फ पिघलने से इनमें मानसरोवर जील का बहुत नाम है यहीं से सांगपो यानि ब्रह्म पुत्र नदी निकलती है काफी उंचाई पर बसा होने के कारण तिबबत बहुत ठंडा प्रदेश है यहां की सर्दी का हाल मत पूछो ऐसा लगता है जैसे किसी ने फ्रिज में डाल दिया हो और उपर से तेज ठंडी हवा चल रही हो इसी लिए वहां के लोग हमेशा भारी भरकम गर्म कपड़े पहने रहते हैं तिबबती लोगों की घर बनाने की कारी-गरी अनोखी है यहां लकडी के बने हुए बहुमंजिला घर है लोग अपत्थर, मिट्टी और सीमेंट के घर भी बनाने लगे हैं खिडकियां भी अधिक बनाई जाती हैं ताके सूर की धेर सारी रोशनी घर के अंदर जा सके भूकंप से बचाओ के लिए दीवारें अंदर की ओर थोड़ा जुकी होती है तिब्बत का सबसे बड़ा शहर है लासा 3650 मीटर की उंचाई पर स्थित होने के कारण ये दुनिया का सबसे उंचाई का शहर माना जाता है कपड़ों तथा खानी पीने के लिए यहां का बाजार बहुत प्रसिद है लासा को तिब्बतियों का दिल माना जाता है दुनिया की चत अभियाप सुन्रहे थे ये कारिक्रम पाट समन्वै डॉक्टर लता पांडे नर्मान संचालन प्रभुदयाल खट्टर कलाकार नीरश्यर्मा ध्वन्यांकन दीपक पांडे और मिता भट्टी नर्मान सहयोग दावदयाल चत्रुवेदी तथा नर्मान इवं प्रस्तुती वंदना अरिमर्दन अभियाप सुन्रहे थे ये कारिक्रम लिजे अब सुनिये ये गीत टेसू तेसुरा तेसुरा घंतार बजईयो नो नगरी दस गाउं बसईयो तेसुरा तेसुरा घंतार बजईयो नो नगरी दस गाउं बसईयो नो नगरी दस गाउं बसईयो बस गए तीतर बस गए मोर पूढी दुकरिया ले गए चोड़ चोरन के घर खेती भई, खाई दुकरिया मोटी भई खाई दुकरिया मोटी भई, मोटी है के पीहर गई पीहर में मिले भाई हो जाई पीहर में मिले भाई हो जाई सबने मिलके दई बदाई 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 शोताव, C-I-E-T, N-C-E-R-T के हमारे कारिक्रम आपको कैसे लगते हैं? आप इन कारिक्रमों में और क्या सुनना चाहते हैं? हमें लिखिये, हमारा पता है ध्वनी रेडियो प्रभाग, C-I-E-T, N-C-E-R-T, अर्विंदो मार्ग, नई दिल्ली, 110-016